Inkscape का इस्तमाल करते हुए, Create and Edit Multiple Objects पर Spoken Tutorial में खुशाम दीद. इस टिटोरियल में हम सीखेंगे Objects को Copy और Paste करना, Objects को Knuckle और Clone करना, मुख्तलिफ Objects के Group और करतीब बनाना, Multiple Selection और Invert Selection, Clipping और Masking. इस टिटोरियल को रिकॉर्ड करने के लिए मैं इस्तमाल कर रहा हूँ Ubuntu Linux OS version 12.04 और Inkscape version 0.48.4. डैश होम पर जाएं और टाइप करें Inkscape. आप लोगों पर क्लिक करके Inkscape खोल सकते हैं. Assignment1.svg फाइल खोलें जिसे हमने पहले ही बनाया है. मैंने इसे Documents folder में Save किया है. पहले हम सीखेंगे कि एक Object को किस तरह Copy और Paste करें. ऐसा करने के लिए सबसे पहले एक Object को मुंतखब करना चाहिए, लहादा Pentagon पर क्लिक करें. अब इसे Copy करने के लिए अपने Keyboard पर Ctrl और C दबाएं. अब Object को Paste करने के लिए Ctrl और V दबाएं. आप Pentagon की Copy Canvas पर देख सकते हैं. Objects को Copy करने के लिए तीन दूसरे तरीके हैं. इन तमाम तरीकों में Objects की एक Copy हकीकी Objects के उपर बनती है. पहले तरीके को Paste Special कहते हैं. याद रखें कि हमने Objects को Copy करने के लिए Ctrl और C पहले ही दबाया है. जहां से इसे Copy किया गया था, इसकी सही जगा पर Objects को Paste करने के लिए Ctrl, Alt और V Keys एक साथ दबाएं. अब हकीकी Object को देखने के लिए Copy किये गए Object को Move करें यानि सरका दें. इन दो Objects को Move करें और एक तरफ रखें. दूसरे तरीके को Duplication कहते हैं. Duplication के लिए पहले Object को Copy करने की ज़रूरत नहीं है. Pentagon को मुन्तखब करें और Keyboard पर Ctrl और D दबाएं. अब हकीकी Pentagon के ठीक उपर एक Duplicate Pentagon बनता है. अब इसके नीचे हकीकी Pentagon को देखने के लिए नकल किये गए Object को Move करें. नकल किये गए Object में तबदीली हकीकी Object पर असर नहीं डालती है. इसका रंग सब्ज में तबदील करके और Size कम करके इसे जाचें. तीसरा तरीका Cloning है. Ellipse पर क्लिक करें और Clone बनाने के लिए Alt और D दबाएं. पहले की तरह Cloned Object हकीकी Object के ठीक उपर बनता है. इसे दिखने के काबिल बनाने के लिए एक तरफ Move करें. नोट करें कि Cloned Object हमेशा हकीकी Object से जुड़ जाएगा. हकीकी Object को इसके Parent के तौर पर भी जाना जाता है. हकीकी Object में कोई भी तबदीली जैसे Size, रंग वगेरा इस क्लोन को मुतासिर करेगा. हकीकी Object का रंग गुलाबी में बदलें, इसे घुमाएं, और इसका Size कम करके इसे जाँचें. देखें कि बिल्कुल यही तबदीली खुद बखुद Cloned Object में होती है. हकीकी Object से क्लोन को अलाहिदा करने के लिए पहले क्लोन को मुंतखब करें और फिर Shift, Alt और D दबाएं. अब हकीकी Object को फिर से मुंतखब करें और इसका Size तब दील करें. देखें कि Cloned Object मुतासिर नहीं होता है. इन Operations के लिए Shortcut icons Command बार में दस्तियाब हैं, जैसे दिखाया गया है. Multiple Objects को मुंतखब करने के लिए Shift की को पकड़ कर रखें और Objects पर क्लिक करें, जिनहें आप मुंतखब करना चाहते हैं. मैं पहले Ellipse चुनूंगा, फिर मैं Shift की पकड़ कर रखूंगा और दूसरे Ellipse को चुनूंगा. Note करें कि दोनु Objects अब मुंतखब हैं. Ctrl और G Keys एक साथ दबाने से हम अब हम इनहें Group कर सकते हैं. Note करें कि Ellipses अब एक Object के तौर पर Group हो गये हैं. आप इनको इधर उधर मुव यानि मुंतकल कर सकते हैं और आप देखेंगे कि दोनु Objects एक Object के तौर पर मुंतकल होते हैं. Group के Size को तबदील करने की कोशिश करें और आप देखेंगे कि दोनु Objects का Size मुतनासिब तौर पर बदल जाता है. रंग निले में तबदील करें और देखें कि दोनु Objects इसी तरह के रंग में तबदील होते हैं. हम क्या करेंगे अगर हम Group में सिर्फ किसी एक Object की Property को तबदील करना चाहते हैं. Group में से एक Object को मुंतकल करने के लिए Ctrl बटन दबाएं और Object पर क्लिक करें. इस अमल से हम Group में दाखिल हो सकते हैं और मुनफरिद Objects को मुन्तखब कर सकते हैं. Group से बाहर आने के लिए Canvas पर कहीं भी खाली जगा पर क्लिक करें. Objects को अलाहिडा करने के लिए सबसे पहले Group को मुन्तखब करें और फिर Ctrl, Shift और G Keys या Ctrl और U Keys दबाएं. अब Ellipses अलग हो गए हैं. इन Operations के लिए Shortcut Icons Command Bar पर दस्तियाब हैं जैसा दिखाया गया है. Canvas पर तमाम Objects को मुन्तखब करने के लिए Ctrl और A Keys दबाएं. तमाम Objects को गैर मुन्तखब करने के लिए Canvas पर कहीं भी खाली जगा पर क्लिक करें. अगर हम किसी मख्सूस को छोड़ कर तमाम Objects को मुन्तखब करना चाहते हैं, तो हम Invert Selection Option का इस्तमाल कर सकते हैं. माने कि हम Arrow को छोड़ कर तमाम Objects को मुन्तखब करना चाहते हैं. तो सबसे पहले Arrow पर क्लिक करें, Edit Menu पर जाएं और Invert Selection पर क्लिक करें. नोट करें कि Canvas में Arrow को छोड़ कर तमाम Objects मुन्तखब हैं. अब सीखते हैं कि Objects को किस तरह तरतीब देते हैं. बड़े Pentagon के उपर छोटे Pentagon को मुन्तखब करें. अब एक Star यानि सितारा बनाएं और इसे छोटे Pentagon के उपर रखें. छोटे Pentagon को मुन्तखब करें. अबजेक्ट मेन्यू पर जाएं और Raise पर क्लिक करें. देखें अब छोटा Pentagon बुलंद हो गया है और Star के उपर है. अब Star पर क्लिक करें, Object मेन्यू पर जाएं और Lower पर क्लिक करें. अब Star नीचे की करफ मुन्तखब होता है और Pentagon इसके उपर जाहिर होता है. अब बड़े Pentagon पर क्लिक करें, Object मेन्यू पर जाएं और Raise to Top पर क्लिक करें. अब बड़ा Pentagon सबसे उपर जाहिर होता है. अब फिर से Object मेन्यू पर जाएं, Lower to Bottom पर क्लिक करें. देखें कि बड़ा Pentagon निचले हिस्से में मुन्तकल होता है. हम इन Options को Tool, Controls, Bar में भी कर सकते हैं. अब सीखते हैं कि Clipping किस तरह करें. Clipping आपके पेचीदा Objects को तेजी और आसानी से इनकी मुकमल शकल को बदल कर आपके Design के दीगर Elements के लिए मौजून बनाता है. इस कारकरदगी के लिए मैं एक Image को इस्तमाल करूँगा. मेरे पास यहां नई Inkscape फाइल में एक Image है. इस Image पर में एक Ellipse शकल बनाऊंगा. अब Image और Ellipse को मुन्तखब करें. Object menu पर जाएं, Clip पर क्लिक करें और फिर Set पर क्लिक करें. देखें कि तस्वीर अब Ellipse की शकल में Clip हो गई है. Clipping में Object की शकल जाहिर इलाके की वजाहत करती है. हम Object menu पर वापस जाकर Clip खारिज कर सकते हैं. Clip पर क्लिक करें और फिर Release पर क्लिक करें. अब Clip Release होती है. अब Masking करना सीखते हैं. Masking Clipping के जैसी ही है. Masking में एक Object की शफाफियत या चमक दूसरे Object की Opacity का तायून करती है. Masking की कारकरदगी के लिए मैं Gradient Tool का इस्तमाल करते हुए पहले Ellipse को नीम शफाफ बनाऊंगा. अब Ellipse मुंतखब करें. Object menu पर जाएं और Fill and Stroke पर क्लिक करें. Radial Gradient पर क्लिक करें और फिर Edit पर क्लिक करें. रंग सफेद में तबदील करने के लिए RGB Slider बिलकुल दाएं की और मुंतखब करें. Stop Drop Down Arrow पर क्लिक करें और दूसरे Stop को मुंतखब करें. रंग सिया और अलफा वैल्यू को 255 में तब्दील करने के लिए RGB स्लाइडर बिलकुल बाएं जाने मुन्तकल करें दर्मियान में एक दूसरा रंग मिलाने के लिए Add Stop पर क्लिक करें Node Tool पर क्लिक करें और Diamond Handle को उपर की और मुन्तकल करें अब Image और Ellipse को मुन्तखब करें Object मेन्यू पर जाएं, Mask पर क्लिक करें और फिर Set पर क्लिक करें देखें कि Mask Image पर बन गया है Note करें कि शकल Masking Object की शफाफियत की Properties लेता है जो Ellipse है Mask हटाने के लिए Object मेन्यू पर वापस जाएं Mask पर क्लिक करें और फिर Release पर क्लिक करें Mask अब हट गया है मुखतसर में इस टिटोरियल में हमने सीखा Objects को Copy और Paste करना Copy और Clone Objects मुखतलिप Objects को Group में तरतीव वार करना Multiple Selection और Invert Selection Clipping और Masking यहां आपके लिए दो काम है सुर्मई रंग में एक Vertical Ellipse और सियाह रंग में एक दाइरा बनाएं Ellipse के उपर दाइरे को मरकज में रखें यह आँख की शकल की तरह नजर आना चाहिए अब इन्हें Group में रखें एक दूसरी आँख बनाने के लिए एक Clone बनाएं दोनु आँखों को जाहिर करने के लिए इसे एक तरफ मुंतकल करें नीले रंग में एक दाइरा और सुरुख रंग में एक चौकोर बनाएं चौकोर का डुप्लिकेट बनाएं और दोनु को Diagonal यानी तिरची मुखालिफ सिंट में रखें दोनु चौकोर मुंतकल करें और इन्हें एक अबजेक्ट में ग्रूप करें दाइरे को ग्रूप किये गए हिस्सूं के उपर मरकज में रखें दोनु को मुंतकल करें और एक क्लिप बनाएं ये Command की तरह नजर आना चाहिए मुकमल मुकररा काम इस तरह नजर आना चाहिए दर्जदेल लिंक पर दस्तियाव वीडियो स्पोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट का खुलासा करता है अगर आपके पास अच्छी बैंड विडिट न हो तो आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं स्पोकुन टिटोरियल प्रोजेक्ट टीम स्पोकुन टिटोरियल का इस्तमाल करते हुए वर्टशॉप्स भी चलाती हैं और आनलाइन टेस्ट पास करने वालों को सनद भी देते हैं मजीद मालूमात के लिए हमसे राब्दा करें Spoken Tutorial Product भारती हुकूमत के MHRD के ICT के जरिये कौमी खौंदगी मिशन की तरफ से हिमायत शुदा है इस मिशन पर मजीद मालूमाद दर्जे लिंक पर दस्तियाब हैं अब हम इस टिटोरियल के आखिर में आ गए हैं इस सिक्रिक्ट का तरजुमा और सदाबंदी मैंने यानि वजहत अहमद ने की है शुक्रिया